टाइम था 2021 का, जब पुलिस वालों ने एक ऐसे बंदे को पकड़ लिया जो कि बाहर मार्केट में ड्रग्स बेच रहा था। पुलिस वाले उसे पकड़ते हैं और अपने साथ पुलिस स्टेशन लाकर उससे पूछताछ करते हैं कि आखिरकार तू ड्रग्स कहाँ से लेकर आ रहा है, किसको बेच रहा है, क्योंकि वो लोग इस पूरे गैंग को पकड़ना चाहते थे जो कि यहाँ पर ड्रग डीलिंग का काम किया करते थे। लेकिन उस आदमी ने ये बात कही कि जनाब आप लोग मुझे छोड़िए, मैं आप लोगों को एक ऐसी बात बताऊंगा कि ये तो एक छोटा मोटा केस है, आप लोगों का एक केस बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा कि आखिरकार वहां पर क्या हुआ था। और उसने बताना शुरू किया एक ऐसे कत्ल के बारे में जिसे आज तक पुलिस वाले यही बात सोच रहे थे कि एक लड़की यहां पर आई थी और उसके बाद वो कहीं पर गायब हो गई, लेकिन वो गायब नहीं हुई थी जबकि उसे गायब कर दिया गया था, वो भी उसकी बड़े ही बेरहमी से जान लेकर। लेकिन वो लड़की कौन थी और उस लड़की के बारे में ये इतना कुछ कैसे जानता है और उस लड़की के साथ ऐसा क्या हुआ था कि वो पुलिस वालों के पास एक बार तो पहुंचती है लेकिन उसके बाद वो गायब हो गई। इन्हीं सब चीजों के बारे में डिटेल से जानेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं हूं नवीन और आप लोग देख रहे हैं bloody files का एक और नया एपिसोड। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए और bloody files को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं काफी सारी ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग story लाता रहता हूं। और अगर आप लोग शाउट आउट चाहते हैं तो वीडियो के नीचे जाकर एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें। इसी के साथ चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की story. दोस्तों स्टार्टिंग से ही बात करें तो इस कहानी की शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी से होती है, जिस टाइम तक चार साल का अपाचाई थाईलैंड बैंकॉक में अपने माता-पिता के साथ बड़े ही आराम से टाइम बिता रहा था। इसके घर पर इसकी एक बहन थी, इसके पिता का खुद का एक मार्केट था जहां पर काफी सारी दुकानें थी और इसके साथ-साथ इसके पिता के और भी काफी सारे बिजनेस थे। इसके पिता का नाम चालुम चाओ था और इनके पास पैसे की कमी तो थी ही नहीं, तो इन्होंने एक काफी बड़ा घर लिया जिसके पास काफी सारी हरियाली थी, पास में ही काफी सारे ऐसे तालाब थे जिसके ऊपर अक्सर ये अपने पिता के साथ फिशिंग करने के लिए जाया करता था। इसके पिता को फिशिंग का काफी ज्यादा शौक था और इस बात का अंदाजा आप लोग इससे भी लगा सकते हैं कि इनके घर पर भी काफी सारे ऐसे जार मौजूद थे जिनके अंदर अलग-अलग तरह की काफी सारी मछलियां मौजूद थी। एपिचाई और उसकी बहन हर रोज का यही काम था कि उन लोगों को सिर्फ स्कूल जाना है, उसकी माँ को अपना घर संभालना है और उसके पिता के तो काफी सारे बिजनेस थे ही। लेकिन इसके बाद एक टाइम ये भी आया जब इसका पूरा का पूरा परिवार उजड़ गया, सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी गलती के कारण, क्योंकि इसके पिता को मछलियों का काफी ज्यादा शौक था तो इनके घर में जगह-जगह पर फिश टैंक लगे हुए थे और इनके घर पर जो सफाई करने के लिए लड़की आया करती थी उसने गलती से एक फिश टैंक को तोड़ दिया और उसके अंदर काफी सारी महंगी महंगी मछलियां थी। चालुम चाऊ ने जब ये चीज देखी कि इस महिला ने साफ सफाई के दौरान यहाँ पर ये फिश टैंक तोड़ दिया है और इसके अंदर जितनी भी मछलियां थी वो सारी की सारी फर्श पर आ गिरी हैं और अब वो तड़प तड़प कर मर रही हैं और काफी सारी ऐसी हैं जो कि बेड के नीचे जा चुकी हैं और उन्होंने अपनी जान गंवा दी है। तो इस चीज को देखकर अपाचाई के पिता को काफी ज्यादा गुस्सा आया और वहीं पर रखी एक लोहे की राड उन्होंने उठाकर उस लड़की के सिर में दे मारी।
जैसे ही वो रोड उस लड़की के सिर में लगती है तो उसके सिर से काफ़ी ज़्यादा खून निकलता है और उसने हाथों हाथ अपनी जान गंवा दी। लेकिन अब वो लड़की जान गंवा चुकी थी, फिश टैंक टूट चुका था और चालुम चाव भी समझ नहीं पा रहा था कि अब मैं क्या करूँ। लेकिन उस टाइम उसकी वाइफ घर पर ही थी और उसने ये बात कही कि जो कांड तुमसे हो चुका है उसके बारे में हम लोग कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हाँ इस लड़की को ठिकाने हम लोग जरूर लगा सकते हैं। जिसके बाद उन लोगों ने उस लड़की को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर वहीं उनके घर के पास में जो तालाब था उसे वहां पर डाल दिया। लेकिन उस लड़की के घर वाले चालुम चाव के घर पर आ पहुंचते हैं रात को, जब वो लड़की वापस अपने घर पर नहीं पहुंचती, और वहां पर आकर पूछते हैं कि आज उसे आने में इतनी ज्यादा देर क्यों हो गई। लेकिन चालुम चाव ने कहा कि उसे तो यहाँ से जाए हुए काफी ज्यादा देर हो चुकी है। वो लोग पुलिस स्टेशन जा पहुंचते हैं तो इस इन्वेस्टिगेशन में जब पुलिस वाले उनके घर पर आते हैं तो वहां पर उन्हें काफी सारे ऐसे खून के धब्बे मिलते हैं जो कि देखने में इतने नॉर्मली नहीं लग रहे थे। तो उन्होंने वहां से ब्लड सैंपल लिए और उसके बाद इस केस के ऊपर पूरी जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो इस बारे में पता चल जाता है कि उस लड़की का ही ये ब्लड है। और इस बारे में जब चालुम चाव से थोड़ी सख्ताई से पूछा जाता है तो उसने सारी की सारी बातें बता दी। पुलिस वाले अब उसकी वाइफ के पास पहुंच जाते हैं क्योंकि वो भी इस कांड में शामिल थी, लेकिन तब तक उसकी वाइफ अपनी बेटी को लेकर यहां से जा चुकी थी। अपाचाई अभी काफी ज्यादा छोटा था और वो समझ नहीं पा रहा था कि हमारे घर पर ये सब क्या चल रहा है। लेकिन देखते ही देखते उसकी माँ उसकी बहन को लेकर वहां से जा चुकी थी, उसके पिता को पुलिस वाले लेकर जा चुके थे और वो घर पर अकेला रह गया था। अभी वो काफी ज्यादा छोटा था तो उसके पड़ोसियों ने एक बार तो उसे संभाल लिया और दूसरी तरफ उसके पिता के ऊपर केस चलने लगता है। उसके पिता के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी तो उन्होंने अच्छे से अच्छे लॉयर को चुना और वो केस को जीत भी जाते हैं। वो वापस अपने घर पर आकर अपने बेटे के साथ रहने लगते हैं और अपनी पत्नी के बारे में भी जानने लगते हैं कि आखिरकार वो कहाँ पर है। लेकिन इसी बीच अपाचाई के पिता के ऊपर किसी ने हमला कर दिया और उस गोलीबारी में उसके पिता ने अपनी जान गंवा दी। अभी भी अपाचाई काफी ज्यादा छोटा था तो उसके फाइनेंशियल वकीलों ने उसकी देखभाल करनी शुरू की और उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी थी उसे मैनेज करना शुरू किया। और जैसे जैसे समय बीतता है तो अपाचाई बड़ा हो चुका था और उसके बाद उसके नाम उसकी सारी की सारी प्रॉपर्टी हो चुकी थी। और जैसे ही अपाचाई के हाथ में इतना सारा पैसा आता है तो उसने भी अपने नए नए कारोबार करने शुरू किए और उन्हीं में से एक था ड्रग डीलिंग का, क्योंकि थाईलैंड को मसाज, ड्रग्स और भी काफी सारी चीजों के लिए जाना जाता है। तो उसने इसी बात के लिए कि यहाँ पर लोगों को ड्रग्स लेना काफी ज्यादा पसंद है और यहाँ पर इसकी मांग भी काफी ज्यादा है, तो मैं इसी को शुरू कर लेता हूँ। ये चीज सोचकर उसने ड्रग्स का बिजनेस करना शुरू किया, जिसके बीच काफी बार उसे जेल के अंदर आना जाना पड़ा था। ड्रग्स के धंधे में जब से वो घुसा था तो लोगों के पास जाना, उन्हें डराना धमकाना, ये सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल नॉर्मल हो चुकी थी और उसके नाम तौर पर जो कस्टमर हुआ करते थे वो ऐसी जगह पर होते जो कि सफा सेंटर होता या फिर डांसिंग बार होता। और इसी तरह वो काफ़ी सारे बार में हर रोज जाया करता था और इसी तरह एक बार में उसकी मुलाकात होती है 22 साल की बारेन थार्न से। बारेन का पालन पोषण उसकी दादी ने किया था, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हुई तो उसे भी अपने परिवार की हालत को देखकर समझ आने लगा कि हमें पैसों की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो वो पैसे कमाने के लिए यहाँ बैंकॉक आ पहुँचती है और एक बार डांसर के रूप में काम करने लगती है। यहीं पर उसकी मुलाकात अपाचाई से होती है। अपाचाई का तो यही काम था कि हर रोज नए नए पबों में जाना और वहां पर ड्रग्स बेचना। तो इसी तरह इनकी मुलाकात होती है और बारेन बार डांसिंग के साथ साथ मसाज का भी काम किया करती थी। तो अपाचाई ने उसे बुक किया अपनी मसाज करवाने के लिए और वो उससे मिलकर काफ़ी ज़्यादा खुश हुआ, जिसके कारण वो अक्सर उसे बुक करने लगा। धीरे धीरे कर ये दोनों एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ गए और एक टाइम ऐसा भी आया जब अपाचाई ने बारेन से ये बात कही कि तुम्हें ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए, तुम कोई और जाकर अच्छा सा काम करो, वहां पर भी काफ़ी सारे पैसे हैं। लेकिन अपाचाई को इस बारे में पता था कि काम को लेकर बाहर कितनी ज़्यादा मारामारी है और वैसे भी अपाचाई को देखें तो इसे खानदानी बिजनेस मिला है और वहां से इसे काफ़ी सारे पैसे मिले हैं। इसे कोई भी अंदाजा नहीं कि बाहर कितना ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है पैसे कमाने के लिए। लेकिन अपाचाई ने कहा कि तुम्हारा जितना भी खर्चा वगैरह है वो मैं उठाने के लिए तैयार हूं, लेकिन तुम ये सारी चीजें छोड़ दो। बैरन ने कुछ एक दिनों के लिए ये सारी चीजें छोड़ भी दी, लेकिन जिस तरह का वो खर्चा उसे दिया करता था उसके बदले वो पूरे तरीके से उसे कंट्रोल कर रहा था। वो ये बात बोलता कि तुम्हें ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, अब तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है, जो कुछ भी चाहिए तुम मुझसे लो। लेकिन टोटली अगर देखें तो बैरन लगातार इस चीज़ में घुटती जा रही थी कि उसे इसके तरीके से जीना पड़ रहा है, जिसके कारण वो वापस अपने उसी काम धंधे पर जाने लगती है और वहीं पर जाकर वो नौकरी करने लगती है। अपाचाई इस बात को लेकर काफी ज्यादा निराश हुआ और वो वापस जा पहुंचता है अपाचाई के पास। वो उसे उस रात के लिए बुक कर लेता है अपनी मसाज करवाने के लिए और अपने उसी घर पर ले आता है जिसे आज के टाइम में लोग हाउस ऑफ हॉरर बोल रहे थे। और एक टाइम में उसके पिता ने एक महिला की यहाँ पर जान ले ली थी जो कि उनके घर की साफ सफाई यहाँ पर करने के लिए आई थी। वो उसे वहां पर लेकर आता है और वो दोनों आराम से वहां पर रात बिताते हैं। लेकिन जैसे ही अगली सुबह होती है तो वारेन जा पहुंचती है पुलिस स्टेशन और वहां पर जाकर उसने पुलिस वालों को ये शिकायत की कि ये बंदा है जिसने कि उसके साथ काफी ज्यादा मारापीटी की है। लेकिन उस टाइम पुलिस वाले किसी और केस में उलझे हुए थे, तो उन्होंने बारेन से कहा कि हम लोगों ने आपकी शिकायत को लिख लिया है और हम इसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। लेकिन जैसे ही एक दो दिन बीतते हैं इस बात को, तो पुलिस वालों ने वारेन को ढूंढना शुरू किया कि हम लोग अब आपके केस को देखने वाले हैं, पूरा बताइए कि आखिरकार आपके साथ क्या हुआ था। लेकिन उसके बाद पुलिस वालों को वारेन मिली ही नहीं। तो पुलिस वाले वारेन को ढूंढने लगते हैं कि ये महिला यहाँ पर आई थी और उसकी शिकायत थी और अब वो कहाँ पर चली गई। तो पुलिस वालों ने थोड़ी छानबीन की तो उन्हें पता चलता है कि वो लड़की तो जो कि यहाँ पर शिकायत करने के लिए आई थी वो दो दिनों से गायब है। तो पुलिस वाले इस केस को मिसिंग केस में डालकर इसके ऊपर भी छानबीन करने लगते हैं। उन लोगों के हाथ कोई भी ऐसा सबूत नहीं लगा जिससे वो लोग अंदाजा लगा पाए कि आखिरकार उस लड़की के साथ क्या हुआ था। लेकिन इस चीज को बीते हुए अभी कुछ एक दिन ही हुए थे कि पुलिस वालों को एक ऐसा बंदा मिल जाता है जो कि वहीं पर ड्रग डीलिंग कर रहा था। तो पुलिस वाले उसे अपने साथ पकड़ कर लाते हैं और उसके ऊपर ड्रग्स के चार्जेस लगाने लगते हैं। लेकिन उस आदमी ने कहना शुरू किया कि जनाब आप लोग मेरे ऊपर ये ड्रग्स के चार्जेस मत लगाइए, मैं आप लोगों को एक ऐसा केस बता सकता हूं जिसे शायद आप लोग पिछले काफी दिनों से सोल्व करने की कोशिश कर रहे होंगे और मैं कंप्लीटली उसकी सारी की सारी जानकारी आप लोगों को दे दूंगा। पुलिस वाले भी इस बात के लिए राजी हो गए कि चलो ठीक है, हम आपकी सजा को थोड़ा घटा देंगे, बताइए उस केस के बारे में। तो उस आदमी ने कहा कि आप लोग मेरे ऊपर सिर्फ छोटा मोटा केस लगाइएगा, मैं उस घटना के बारे में आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूं। तो पुलिस वालों ने कहा कि चलो ठीक है यार, मान गए हम, चलो तुम बताओ तो तुम जानते क्या हो। तो उसने बताना शुरू किया कि जनाब मेरा नाम चिलम चोय है, मेरी मुलाकात अपाचाई से जेल में हुई थी, मैं ड्रग्स का काम किया करता था, वो भी किया करता था, तो हमारी जेल में दोस्ती हो गई और उसके बाद हम दोनों बरी हो गए। अब दोस्ती थी तो मैं बाहर आकर नॉर्मली अपना वही ड्रग्स वाला काम करने लगा। लेकिन इसी बीच उसने अपाचाई ने मुझे ये बात कही कि अगर तुम्हें पैसे की और ज़्यादा ज़रूरत है तो तुम यहाँ मेरे घर के बाहर सिक्योरिटी गार्ड का काम कर सकते हो। मुझे पैसे की तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी और आप लोग भी जानते हैं कि पैसे के लिए अब आप लोगों ने किस केस में मुझे पकड़ा है। तो पुलिस वालों ने कहा कि ये खबर हमारे लिए किस काम की है। तो उसने कहा कि अभी मैंने पूरी बात नहीं बताई। दरअसल अपाचाई एक रात एक लड़की के साथ हमारे उसी घर में आता है जहां पर कि मुझे सिक्योरिटी गार्ड के तौर पर उसने रखा हुआ था और वहां पर काफी ज्यादा जब रात हो चुकी थी तो उस लड़की के साथ उसकी झड़प हो गई और उसने वहीं पर रखी एक रोड उस लड़की के सिर पर दे मारी। जिस तरह से उस लड़की के सिर पर वो चोट लगी थी, बाद में हम दोनों ने बैठकर उसकी मलहम पट्टी की और कुछ एक देर बाद वो लड़की ठीक हो गई। लेकिन अपाचाई ने उस लड़की को वापस जाने नहीं दिया, जबकि वहीं पर बंधक बनाकर अपने उसी घर में रख लिया। अगली रात वो फिर से आता है, लेकिन तब तक उस लड़की ने अपनी जान गंवा दी थी और जान भी उसे गंवानी ही थी क्योंकि जिस तरीके से वो उसे छोड़कर गया था उसका तो मरना तय था। दरअसल जाने से पहले हम लोगों ने उसकी मलहम पट्टी कर दी, उसे खाना पीना जितना कुछ देना था सारा कुछ नॉर्मली चीजें जो होती हैं वो सब हमने कर दी थी। लेकिन जाते टाइम हम लोगों ने उसे एक ताबूत में बंद कर दिया जो कि लोहे का था और उसे पूरे तरीके से बंद कर दिया, शायद उसके अंदर हवा नहीं गई, जिसके कारण दम घुटने के कारण उस लड़की ने अपनी जान गंवा दी। लेकिन अब वो लड़की अपनी जान गंवा चुकी थी तो अपाचाई ने मुझे अपने पास बुलाया और उस लड़की को दिखाते हुए ये बात पूछी कि अब इसका क्या करें। तो हम लोगों ने आखिर में यही डिसाइड किया कि उस लड़की को पूरे तरीके से रैप करके उसके ऊपर टेप वगैरह मारकर एक उसी ताबूत में बंद करके जिसमें कि एक रात पहले उसे बंद किया था और दम घुटने के कारण उसकी मौत हो गई थी, उसमें डालकर उन लोगों ने वहीं तालाब के किनारे उसे एक पत्थर से बांधकर उस पानी के बीच छोड़ दिया और पत्थर बंधा होने के कारण वो ताबूत उस पानी में डूब भी जाता है। अगर आप लोग आज भी जाकर चेक करें तो वो ताबूत वहीं पर मिलना चाहिए। पुलिस वालों को जैसे ही इस बारे में पता चलता है तो पुलिस वाले जा पहुंचते हैं उसी जगह पर और वहां पर जाकर इन्वेस्टिगेशन अपनी करने लगते हैं। लेकिन पुलिस वालों को उस ताबूत की जगह काफी सारे और भी कंकाल मिलते हैं और आखिर में जब पुलिस वाले और ज्यादा तहकीकात करते हैं तो उन्हें वहां पर वो ताबूत भी मिल जाता है। लेकिन ताबूत से पहले भी पुलिस वालों को काफी सारी हड्डियां वहां से मिली थी, तो उन्होंने उस पूरे के पूरे तालाब को छान मारा और उस तालाब से लगभग उन्हें 300 से 350 इंसानी हड्डियां मिलती हैं। पुलिस वाले उस ताबूत को भी निकालते हैं, उन सारी हड्डियों को भी निकालते हैं और उन सारी हड्डियों को इकट्ठा करके जब पुलिस वालों ने और छानबीन की तो वहां से और काफी सारी हड्डियां निकली और आखिर में पुलिस वालों को पता चलता है कि ये इसका पहला कत्ल नहीं था, जबकि यहाँ पर इसने पहले भी काफी सारी लड़कियों को इसी तरह लाकर बड़े ही बेरहमी से उनकी जान लेकर इस तालाब में फेंक दिया था। उसके पड़ोस वालों को जब इस केस के बारे में पता चलता है कि यहाँ पर कुछ एक ऐसी चीजें मिली हैं तो उनके पड़ोसियों ने पुलिस वालों को ये बात बताई कि इस आदमी ने यहाँ पर काफी सारी एलिगेटर फिश भी रख रखी थी और हो सकता है वो फिश इसने इसीलिए रख रखी हो ताकि इन लड़कियों की बॉडी को वो एलिगेटर पूरे तरीके से चट कर जाएं। पहले तो उन्हें भी काफी ज्यादा अजीब लग रहा था कि इतनी खतरनाक टाइप की मछलियां ये इस पूल में क्यों छोड़ रहा है, लेकिन उन्होंने इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन पुलिस वालों के सामने अब पूरी की पूरी बातें आ चुकी थी, सारे हालात आ चुके थे, तो एपाचाई को कोर्ट में पेश किया जाता है और वहां पर जज ने उसके ऐसे कारनामों को देखकर उसे उम्र कैद की सजा सुनाई। वैसे दोस्तों आज की story आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरह की काफी सारी और भी story आने वाली हैं। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट दिव्यांश को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नई story के साथ।